हेलो बच्चों, कुछ बच्चों को ये डाउट होता है लास्ट में सिलेबस ख़त्म करने के बाद कि पिछले कितने साल के PYQ करने चाहिए, पिछले तीन साल तक जाऊँ, पाँच साल तक जाऊँ, दस साल तक जाऊँ। तो obviously answer is as much as you can, जितना कर सकते हो कर दो, उतना पीछे जाओ। This depends upon the time available. Again अगर हमारे पास टाइम कम है तो हम ऐसा कर सकते हैं कि हमने उन्नीस, बीस, इक्कीस के दो दो पेपर ले लिए। हाँ, मतलब जब जैसे अप्रैल में होगा दो दो पेपर ले लिए और बाकी के जो पेपर हैं दो दो पेपर है वो मेंस वन के बाद कर लेंगे और उसके बाद जो पेपर बचेंगे वो मेंस टू के बाद कर लेंगे। इस तरह की हम शेड्यूलिंग कर सकते हैं। अगर मान लिया हमने नाइनटीन के दो पेपर उठाए जनवरी एग्ज़ाम वाले, वो ख़त्म कर लिया। फिर नाइनटीन के जो अप्रैल एग्ज़ाम वाले दो पेपर थे वो ख़त्म कर लिए। ख़त्म करने का मतलब है कि भले ही उनको हम एज ए टेस्ट ना दें, प्रैक्टिस की तरह भी कर सकते हैं, कुछ मॉक टेस्ट की तरह भी दे सकते हैं। फिर ऐसे ही ट्वेंटी के लिए किया, फिर ऐसे ही ट्वेंटी वन के लिए किया। और यही साइकिल अगर मेरे पास मान लीजिए ये तीनों ख़त्म हो गए, फिर टाइम बचा तो एक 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 पेपर और कर लिया। यही साइकिल हम मेंस वन के बाद रिपीट करते हुए बचे हुए रिपीट कर सकते हैं बचे हुए पेपर्स के लिए। और मान लीजिए मेरे पास खूब टाइम अवेलेबल है, सारे पेपर ख़त्म हो जाए तो फिर हम दो साल और पहले चले गए, फिर सत्रह अठारह के भी कर लिए। ऑफकोर्स जितने ज़्यादा हम क्वेश्चन करेंगे उतना ज़्यादा हमें फ़ायदा तो हो गई, ऑफकोर्स हो गई, उतना ही हमारा एक्सपोजर बढ़ेगा। और एक ये भी तरीका हो सकता है कि अगर मेरे को लगता है यार ये तो ओवरवेलमिंग पेपर है, इतने पेपर तो मेरे से हो ही नहीं पाएगा, तो हम ऐसे कर सकते हैं जैसे दो हज़ार उन्नीस के मान लिया मेरे पास दस पेपर हैं, हम ऐसे कर सकते हैं पाँच तो ट्राई कर लें और पाँच के जल्दी जल्दी क्वेश्चन पढ़ें और सोल्यूशन पढ़ लें। मतलब क्वेश्चन पढ़ें, एक मिनट के लिए सोचें कि कैसे हो रहा होगा, अगर सोल्यूशन क्लिक कर गया well and good, otherwise solution पढ़ लें, तो उससे क्या होगा, थोड़ा सा एक्सपोजर बढ़ जाएगा। तो अगर हमारा ये क्वेश्चन है कि कितने साल पीछे जाएं, तो जितने साल जा सकते उतने साल पीछे जाओ, ज़्यादा से ज़्यादा साल पीछे जाओ। That depends upon the time available. All the very best.